बात करेंगे कि कल का दिन अलग-अलग राशियों के लिए कैसा जाने की संभावना बनती है। उसके पहले जान लेते हैं कल के दिन को बेहतर बनाने का उपाय क्या है। कल का महा उपाय, प्रातःकाल कल स्नान करके सूर्य भगवान को जल अर्पित कीजिएगा, सादा जल, प्लेन वाटर, और प्रणाम कर लीजिएगा उनको। आप देखेंगे कि पूरे दिन के कार्यों में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। चलिए अब कल के दिन का राशिफल जान लेते हैं। अलग-अलग राशियों के लिए कल का दिन कैसा जाने की संभावना बनती है समझते हैं, ताकि दिन की सही प्लानिंग की जा सके। सबसे पहले Mesh राशि। Mesh राशि, प्रियजनों के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता हो सकती है आपको। संपत्ति के जो मामले हैं उसमें सुधार की संभावना बन रही है, लेकिन कल के दिन अचानक यात्रा के योग भी हैं। यात्रा पर जाने के लिए तैयार रहें। शुभ रंग आपका पीला होगा, येलो, और भाग्य होगा नवासी प्रतिशत। Vrishbh राशि, नौकरी या कारोबार में बदलाव के दौर से गुजर रहे हैं। इस समय जीवन साथी के साथ आपके विवादों की संभावना है। शांति रखें, अनावश्यक घर का माहौल खराब ना करें। आय कम है, व्यय ज्यादा है, पैसा कम आ रहा है, खर्चे ज्यादा हो रहे हैं, इस बात का जरा ध्यान रखिए। शुभ रंग सफेद होगा और भाग्य होगा बहत्तर प्रतिशत। Mithun राशि, Mithun राशि वालों को धन का बड़ा लाभ होता दिख रहा है। किसी पुराने मित्र से मुलाकात भी हो रही है और हो सकता है बढ़िया वाहन में बैठकर कहीं घूमने उमने भी जाएं। भाई, वाहन का सुख मिलता दिखाई दे रहा है। शुभ रंग आसमानी है और भाग्य है इक्यासी प्रतिशत। Kark राशि, अगर आप अविवाहित हैं तो खुश हो जाइए, आपके विवाह तय होने का समय चल रहा है। परिवार का मामला है या कोई प्रेम का मामला है, उसमें कल के दिन आपको सफलता मिलेगी। लेकिन अभी निवेदन यह है कि नौकरी में बदलाव इस समय मत कीजिएगा, वरना मुश्किलें आपकी बढ़ सकती हैं। शुभ रंग आपका चांदी जैसा रंग और भाग्य होगा बानवे प्रतिशत। Singh राशि, कल के दिन वाणी पर नियंत्रण रखें। अचानक स्थान परिवर्तन हो सकता है, तैयार रहें। और कल के दिन अगर लापरवाही करेंगे तो पैसा गायब हो सकता है, कीमती सामान खो सकता है, तो थोड़ा अलर्ट रहें तो आपके लिए बढ़िया होगा। शुभ रंग जिसका इस्तेमाल करेंगे वो होगा धानी और भाग्य होगा उनहत्तर प्रतिशत।
Kanya राशि, अगर कहीं पर धन फंसा है, कहीं पर डूबा हुआ है तो कल आपको मिल सकता है। नौकरी में जो बाधा थी या जो काम आपके रुक रहे थे, ये तमाम बाधाएं आपकी कल समाप्त होंगी। और हो सकता है कोई नई गाड़ी खरीदने की प्लानिंग आप करें, नया वाहन भी खरीद सकते हैं। शुभ रंग आपका गुलाबी होगा और भाग्य होगा 75%। Tula राशि, मान सम्मान और यश की प्राप्ति होगी आपको। आपका मन लगेगा किसी धर्म के कार्य की तरफ, पूजा पाठ आध्यात्म में आपका मन लगता दिख रहा है और आकस्मिक धन का लाभ भी हो रहा है, यानी दिन आपका अच्छा है। शुभ रंग नीला है और भाग्य है 86%। Vrischik राशि, उच्चाधिकारियों के साथ वाद विवाद से बचाव करना है। प्रेम के मामलों में और वैवाहिक जीवन में थोड़ी सी मुश्किलें दिख रही हैं, ईगो प्रॉब्लम ना आए, तनाव ना हो, ध्यान रखें। और नए कारोबार की शुरुआत अगर करना चाहते हैं तो इस समय सोच समझ के आप शुरू कर सकते हैं। शुभ रंग क्रीम और भाग्य होगा 70%। Dhanu राशि, स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखें। डायबिटीज के पेशेंट हैं तो लापरवाही बिल्कुल ना करें। वाहन दुर्घटना से बचें, वाहन को भी नुकसान और आपको भी नुकसान। और धन के खर्चे बेवजह ना करें, वरना आने वाले समय में परेशान हो सकते हैं। शुभ रंग लाल है और भाग्य है 63%। Makar राशि, संपत्ति संबंधी अगर कोई विवाद है, कोई झगड़ा झंझट है, तो वो इस समय हल होता हुआ दिख रहा है। सेहत में भी आपके सुधार होगा और नौकरी में प्रमोशन के योग बने हुए हैं। शुभ रंग आपका हरा और भाग्य होगा 88%। Kumbh राशि, नौकरी के लिए मामला बहुत अच्छा नहीं है, नौकरी छूट सकती है या आप खुद छोड़ सकते हैं। धन या संपत्ति का नुकसान हो सकता है, ध्यान रखें। क्रोध अनावश्यक आपका बढ़ रहा है, वाणी पर क्रोध पर नियंत्रण बनाए रखें। शुभ रंग सफेद और भाग्य होगा 44%। Meen राशि, जीवन साथी के साथ बेवजह के विवादों की नौबत आ सकती है। स्वास्थ्य के मामलों में लापरवाही ना करें। संतान संबंधी चिंता दिख रही है, संतान को लेकर के थोड़ा समय दें, उसकी बातों को सुने तो चीजें ठीक हो जाएंगी। शुभ रंग सुनहरा होगा और भाग्य होगा 55%।